कुछ कारणवश वीडियोस नहीं आ रहे थे कुछ दिनों से, लेकिन अब आएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। बता दें कि इस लेसन का, ये जो लेसन है आपका how free is the press, जिसका दो लेसन, दो वीडियो जो है, दो पार्ट वो बन चुका है। पैराग्राफ नंबर सेवन तक हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं पैराग्राफ नंबर एट से। उसके बाद है, वहाँ तक ज़रूर देखें दोनों वीडियो जो है, part one part two link मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, देखें। और आप हाल ही में है तो आप चैनल में जाएंगे तो आपको मिल जाएगा ऊपर में ही दोनों पार्ट, ठीक है। और जाइएगा तो मेरे नए channel proud to be Bihari को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और पहली बार इस चैनल पर अगर आप आए हैं तो इसे भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें ताकि हमारा वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि कैसा लगा, ठीक है। और आपने अगर अभी तक हमारे टेलीग्राम वाले चैनल tutorial planet पर नहीं जुड़े हैं तो ज़रूर जुड़ें, क्योंकि उसमें बहुत जल्द सौ मेंबर होने वाले हैं। सौ मेंबर के बाद उसमें और भी कुछ एक्स्ट्रा कराया जाएगा आपके एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। तो टेलीग्राम पर भी जुड़े, tutorial planet के नाम से टेलीग्राम पर भी चैनल बना है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके बाद है बट स्टिल मोर सीरियस, और इससे भी ज़्यादा सीरियस बात है। किससे ज़्यादा सीरियस बात है तो वो आप देखना पड़ेगा आपको पिछला वीडियोस, ठीक है, दोनों। इससे भी ज़्यादा सीरियस क्या है, because more subtle, क्योंकि और जो ज़्यादा जो सबटल है, सबटल का मतलब होता है जो जटिल जो चीज़ है वो क्या है, than the control applied to individual press, जो इंडिविजुअल प्रेस पर, जो इंडिविजुअल का मतलब होता है जो व्यक्तिगत, किसी खास व्यक्ति का जो प्रेस होता है, उस प्रेस पर जो कंट्रोल अप्लाई होता है, जो जो पकड़, जो कंट्रोल, नियंत्रण जो लागू होता है बाई किस चीज़ के, किस, कौन नियंत्रण करता है, कौन कंट्रोल करता है उस प्रेस को, by various kinds of interest, अलग अलग तरह की रुचि, अलग अलग तरह का जो लोभ है वो उस प्रेस को कंट्रोल करता है। Is the control and censorship exercised by the press upon the news and opinions which it disseminate disseminates. मतलब न्यूज़ और ओपिनियन पर, न्यूज़ समाचार पर और नज़रिए पर जो प्रेस के द्वारा जो एक्सरसाइज्ड सेंसरशिप और कंट्रोल है, मतलब प्रेस जो सेंसरशिप लगाती है, मतलब नियंत्रण कहते हैं उसको, मतलब एडिटिंग जो करती है न्यूज़ को कि कौन सा न्यूज़ छपना चाहिए, कौन सा न्यूज़ नहीं छपना चाहिए, वो जो होता है सेंसरशिप। और वो जो कंट्रोल होता है न्यूज़ और ओपिनियन पर, नज़रिए पर, ठीक है, वो क्या करता है, विच इट डिसेमिनेट्स, वो इस पेपर का जो इंटरेस्ट होता है, जो लोगों को बताना चाहती है, और इस पर जो कंट्रोल है वो और बढ़ता है। डिसेमिनेट्स का मतलब होता है प्रसार होना, मतलब इस पेपर पर जो कंट्रोल है वो कंट्रोल और बढ़ता ही चला जाता है। क्लियर है।
The control rests upon and exploits two basic assumptions about the public. Public के बारे में दो दो बेसिक धारणाएं हैं। दो बेसिक धारणा क्या है कि जो बेसिक जो दो धारणा है उस पर जो कंट्रोल, जिसका कंट्रोल रहता है प्रेस पर, वो इस वो अपना कंट्रोल इस पर डालती है और इसका फ़ायदा उठाती है। एक्सप्लॉइट का मतलब होता है शोषण करना, फ़ायदा उठाना, वो फ़ायदा उठाती है, ठीक है। दो धारणाओं का, कौन कौन सी दो धारणाएं जो पब्लिक के लिए सोचती है, जो प्रेस जो है, प्रेस वाले लोग जो हैं वो ऐसा सोचती है पब्लिक के बारे में। कैसा सोचती है? तो दो चीज़ें सोचती है। पहला है that they have not the wit, कि उन लोगों के पास विट नहीं है, चतुराई नहीं है, टू डिस्टिंग्विश, कि वो फ़र्क कर सके, वो अंतर पहचान सके, डिस्टिंग्विश ट्रुथ फ्रॉम फॉल्सहुड, कि झूठ क्या है, उस झूठ में से सच खोजना, खोजने की चतुराई बुद्धि लोगों में नहीं होती है। लोग जो है वो सच की तलाश नहीं करते हैं, ठीक है। एक धारणा ये है प्रेस सोचती है। और दूसरा क्या सोचती है, that they do not care at all, कि वे लोग बिल्कुल परवाह नहीं करते, that a statement is false, कि कोई भी स्टेटमेंट जो है पेपर में लिखी जो कोई बात है वो फॉल्स है, झूठ है या नहीं है, इस बात की उन्हें कोई परवाह नहीं होती। प्रोवाइडेड इट इज़ टिटिलिएटिंग, बस उसकी ये परवाह होती है उस उन जनता को जो पढ़ने वाले हैं, रीडर्स को, कि ये गुदगुदाने वाली बात है कि नहीं। टिटिलिएटिंग मतलब का होता है, मतलब होता है मतलब मनोरंजक, ठीक है, आपको न्यूज़ पढ़ के मज़ा आया कि नहीं, ठीक है। तो बस जनता ये सोचती है कि बस मज़ा आ गया, चलो ठीक है, झूठ है सही है, इसे हमको क्या लेना देना। Neither assumption is flattering, neither assumption मतलब आगे जो अजम्पशन है, जो जो विचार है, जो अवधारणा है, वो फ्लैटरिंग नहीं है, वो झूठ नहीं है, ठीक है, चापलूसी वाला अवधारणा नहीं है। कौन सी अवधारणा? और वास्तव में कौन सी अवधारणा? Between the language used privately by the late Lord Northcliffe, Lord Northcliffe ने जो कुछ प्राइवेटली जो बातें बताई थी, ठीक है, जो प्राइवेट रूप से, जो गुप्त रूप से उन्होंने जो कुछ बातें बताई, ठीक है, उनकी जो लैंग्वेज है, उनकी जो भाषा थी, लेट का मतलब होता है जो मर गए उन उनके आगे लगाया जाता है। और लॉर्ड नॉर्थ क्लिफ कौन थे? तो लॉर्ड नॉर्थ क्लिफ जो है वो अपने ज़माने के, जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के ज़माने के, उनका अपना प्रेस था, ठीक है, और उन्होंने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, प्रथम विश्व युद्ध में उनके प्रेस ने बहुत अहम भूमिका निभाई थी। उस समय की सबसे सस्ती पत्रिका थी ये।
About his British readers, British reader के बारे में, अंग्रेज जो पाठक हैं जो न्यूज़पेपर पढ़ते थे उनके बारे में जो लॉर्ड नॉर्थ क्लिफ, मतलब एक प्रेस के जो प्रोपराइटर हैं, एक प्रेस का जो मालिक है, उसके लैंग्वेज में, उसकी भाषा में, और the language used publicly by Hitler about his Germanic readers, there is very little to choose. जर हिटलर, हिटलर के बारे में तो आपको पता ही है, बहुत बड़ा तानाशाही राजा था वो, ठीक है। तो हिटलर जो भाषण देता था, हिटलर की जो भाषा थी अपने जर्मनिक रीडर के लिए, और जो नॉर्थ क्लिफ की जो भाषा थी, जो लैंग्वेज थी अपने ब्रिटिश रीडर के लिए, उन दोनों के लैंग्वेज में कोई भी अंतर नहीं था। समझ सकते हैं आप, समझ लीजिए, इस दोनों के लैंग्वेज में जो अंतर है उसको ढूंढना जो है वो कठिन है। बोथ अज्यूम दैट, दोनों मानते हैं कि हिटलर और नॉर लॉर्ड नॉर्थक्लिफ दोनों मानते हैं कि readers can be made to believe anything, जो रीडर है उसे किसी भी बात पर विश्वास दिलाया जा सकता है। The results is that accurate reporting, उस एक्यूरेट, उस एकदम ठीक ठीक रिपोर्टिंग का रिजल्ट ये है, परिणाम ये है, which used to be pride of the old fashioned independent newspaper, जो पुराने ज़माने के स्वतंत्र न्यूज़पेपर का गर्व था, जो पुराने ज़माने के स्वतंत्र न्यूज़पेपर के द्वारा जो एक्यूरेट रिपोर्टिंग की जाती थी, has largely given place to reporting which is at best slipshod and at worst tendentious. जो पुराने ज़माने में जो न्यूज़पेपर जो रिपोर्टिंग करती थी खुले रूप से, वो उस रिपोर्टिंग ने बहुत बड़ा जगह, बहुत बड़ा प्लेस जो है वो आज के रिपोर्टरों को, आज के रिपोर्टिंग को दिया है। जो आज की रिपोर्टिंग जो है वो सबसे अच्छी स्लिप शॉट हो सकती है, मतलब एकदम बेपरवाह तरीके से रिपोर्टिंग होती है। और वर्स्ट टेंडेंशियस, टेंडेंशियस का मतलब होता है कि एकदम पक्षतापूर्ण, किसी एक व्यक्ति के पक्ष में या किसी एक व्यक्ति के विपक्ष में एकदम घटिया तरीके से रिपोर्टिंग की जा सकती है, और ऐसा ही होता है। ठीक है, चलिए अगला पैराग्राफ देखते हैं। I should like to illustrate, मैं उदाहरण देना चाहूँगी, लेखिका कहती हैं, I should like to illustrate, मैं उदाहरण देना चाहूँगी, विद क्वाइट ट्राइबल एग्जाम्पल्स, कुछ तुच्छ, ट्राइबल का मतलब होता है तुच्छ, छोटे छोटे उदाहरण, ड्रॉन फ्रॉम पर्सनल एक्सपीरियंस, मेरा जो कुछ पर्सनल जो एक्सपीरियंस है, मेरा जो कुछ व्यक्तिगत अनुभव है, उसके आधार पर मैं कुछ उदाहरण देना चाहूँगी, छोटे छोटे उदाहरण। The various ways by which both fact and opinion can be distorted.
कई सारे तरीके हैं जो जिसके द्वारा जो दोनों फैक्ट है, जो दोनों बात है, कौन सी दोनों बात, ये दोनों बात जो है, ये ये दोनों बात जो मैंने बताई है कि लोगों में चतुराई नहीं होती है और लोग जो है उनको परवाह नहीं होता है कि कौन सा न्यूज़ सही है गलत है, इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो दोनों जो बातें हैं, ठीक है, कैन बी डिस्टॉर्टेड, उन्हें तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा सकता है। So that a kind of smear of unreality, एक अवास्तविकता का जो धब्बा है, स्मीयर का मतलब होता है धब्बा, ठीक है, दाग, एक अनरियलिटी का जो धब्बा है, दाग है, is spread over the whole newspaper page, वो पूरे न्यूज़पेपर के पेज पर, पन्नों पर पड़ा रहता है। जो जिस बातों से कोई लेना देना नहीं है, जो बात बिल्कुल झूठ है, वो बातें न्यूज़पेपर के पूरे पेज पर भरी रहती हैं। From reports of public affairs down to the most casual items of daily soap, daily gossip, रोज़मर्रा की जो बातें हैं उससे लेकर के और पब्लिक की जो बातें हैं, जो पब्लिक अफेयर की जो बातें हैं, पब्लिक से संबंधित जो बातें हैं, उन बातों तक झूठ मूठ की बातें जो है वो फैली रहती है, ठीक है। अब क्या सब बातें फैली रहती है, न्यूज़ किस तरफ से छपता है, तो चलिए देखते हैं पैराग्राफ नंबर दस। न्यूज़पेपर में किस तरह के हेडलाइंस दिए रहते हैं, इसके लिए हमारे लेखक लेखिका महोदया ने कहा है, ठीक है, पोएटिस ने कहा है कि सबसे पहला जो न्यूज़ लिखा जाता है तो सबसे पहले जो है, पहला उन्होंने कुछ एग्जाम्पल लिए हैं, चार एग्जाम्पल लिए हैं, तो चलिए देखते हैं। तो पहला है तो होता है न्यूज़पेपर का जो हेडलाइंस होता है, ठीक है, ऊपर में जो मोटे मोटे अक्षरों में लिखा रहता है, उसके बाद छोटे छोटे अक्षरों में न्यूज़ लिखा रहता है, तो उसे हेडलाइंस कहा जाता है। ऊपर वाला जो हेडलाइन होता है वो सेंसेशनल होता है। सेंसेशनल का मतलब होता है संवेदात्मक, संवेदनात्मक मतलब सन, सनसनी खेज जिसे नहीं बोलते, सनसनी खुलासा, ठीक है, उस तरह से ऐसा संवेदनात्मक लिखा रहता है हेडलाइन कि हमें लगता है कि चलो एक बार पढ़ के देखते हैं क्या है कुछ, ठीक है। तो इस तरह से हेडलाइन जो है वो सेंसेशनल होता है, ठीक है। उसके बाद फॉल्स एम्फेसिस, फॉल्स एम्फेसिस मतलब झूठा जोर दिया रहता है उस हेडलाइंस पर, उस न्यूज़ पर, कि एकदम बेकार का बकवास एकदम जोरदार बनाया जाता है उसको, ठीक है। एम्फेसिस मतलब होता है जोरदार, जोरदार बनाना, जोर जोर देना। एंड सप्रेशन ऑफ कॉन्टेक्स्ट, और कॉन्टेक्स्ट जो होता है, कॉन्टेक्स्ट का मतलब जो प्रसंग है, जो मेन बात है, उसको सप्रेस किया जाता है, दबा दिया जाता है। सप्रेशन का मतलब होता है दबाना या दमन करना, ठीक है। तो वो जो कॉन्टेक्स्ट है, जो मेन बात है, ठीक है, जो मुख्य बात है, प्रसंग है, उसको उसका दमन कर दिया जाता है, उसको दबा दिया जाता है, नाश कर दिया जाता है। इस तरह से बेकार का हेडलाइन और उसके अंदर में जो न्यूज़ रहता है वो भी बेकार रहता है। दिस ईयर, इस साल, अब वो आगे कहती हैं कि इस साल कब, 1941 में, 1941 में उन्होंने लिखा था। This year at the Malvern conference, Malvern नाम के जगह पे एक सम्मेलन हुआ था, कॉन्फ्रेंस मतलब सम्मेलन हुआ था, ठीक है। I read a newspaper, I read a paper dealing with the theological grounds for church concerns, church से संबंधित मामलों में, ठीक है, चर्च मतलब चर्च गिरजाघर और कंसर्न का मतलब होता है मामला, तो चर्च से संबंधित मामलों में थियोलॉजिकल ग्राउंड पर, थियोलॉजिकल का, थियोलॉजिकल का मतलब क्या होता है, जो मतलब धार्मिक, धार्मिक आधार पर, ठीक है, ग्राउंड मतलब आधार, तो थियोलॉजिकल मतलब धार्मिक, ठीक है, तो धार्मिक आधार पर, चर्च के मामले में धार्मिक आधार पर कुछ बातें मैं पढ़ रहा था जो पेपर में लिखा हुआ था। विद पॉलिटिक्स एंड सोशोलॉजी, और उस बात में पॉलिटिक्स छिपी हुई थी, राजनीति छिपी हुई थी, और सोशोलॉजी मतलब समाज, सामाजिक, सामाजिक भावना भी छुपी हुई थी। विद द कॉम्प्लीमेंट्री डेंजर्स, और उस न्यूज़ में किस चीज़ का खतरा था, जो पूरक खतरा होता है, मतलब वो न्यूज़ छपा है तो पक्का इस बात का खतरा था, किस बात का आगे बढ़ते हैं। कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब समझिए, कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब होता है पूरक, मतलब एक चीज़ के बदले में दूसरे का उपयोग करना, दोनों चीज़ मिल करके एक, मतलब एक चीज़ के बिना दूसरा चीज़ अधूरा है, तो उस दोनों को हम पूरक कहेंगे। तो उस न्यूज़ का पूरक क्या था, वो कुछ खतरे थे। किस चीज़ का खतरा, पिटिज्म और कैसरिज्म का खतरा। पिटिज्म का मतलब होता है पाखंड, ठीक है, पाखंड मतलब उस न्यूज़ के आधार पर, वो जो चर्च का जो मामला लिखा हुआ था उस न्यूज़ में, उसके आधार पर जो है वो पाखंड और जो श्रद्धा और निष्ठा का केंद्र बनाने वाला जो आंदोलन है, इस बात को बढ़ावा दिया गया था, मतलब पाखंड को बढ़ावा दिया गया था। और कैसरिज्म का मतलब होता है तानाशाही, निरंकुश शासन, इसको बढ़ावा दिया गया था। इस दोनों बात का खतरा मुझे उस न्यूज़ में लगा। And with the importance of incarnation doctrine, और उसमें, उस न्यूज़ में किस चीज़ की महत्ता थी, किस चीज़ का महत्व था, इनकारनेशन डॉक्ट्राइन। इनकारनेशन डॉक्ट्राइन का मतलब होता है अवतार सिद्धांत, मतलब उसमें अवतार सिद्धांत के महत्व को बतलाया गया था कि किस तरह, म, जो ईश्वर है, ईसा मसीह है, उन्होंने जन्म लिया, किस तरह उसके, मतलब इस तरह से लिखा गया था कि वो विद्रोह हो जाए, कुछ पाखंड हो जाए, इस तरह से कुछ झूठी मूठी बातें लिखी थी। इन दिस कनेक्शन, इस कनेक्शन में अवतार सिद्धांत को कनेक्शन में लेकर के पिटिज्म और कैसरिज्म को बढ़ावा देते हुए वो न्यूज़ लिखा गया था। आउट ऑफ 8000 वर्ड्स, 8000 शब्द से ज़्यादा में लिखा गया था। Some 250 dealt with the connection between Kaiserism and an undue emphasis placed on sexual As contrasted with financial morality, ठीक है। फाइनेंशियल मतलब फाइनेंस, फाइनेंस का मतलब क्या होता है, जो रुपया पैसा होता है, जो आर्थिक स्थिति होती है वो, और मोरालिटी का मतलब होता है नैतिकता, ठीक है। तो उस, उससे संबंधित मतलब फाइनेंशियल और मोरालिटी, नैतिकता को लेकर के सेक्स, सेक्सुअल मतलब सेक्स के आधार पर उस पर जोर देते हुए, इस तीनों चीज़ पर जोर देते हुए वो जो न्यूज़ है वो कैसरिज्म को बढ़ावा, तानाशाही को बढ़ावा देते हुए 8000 शब्दों में लगभग में लिखा गया था, ठीक है। अंडर सेंसेशनल, सॉरी यहाँ से, दिस क्वाइट सब्सिडरी पैराग्राफ, ये जो सब्सिडरी पैराग्राफ है, ये जो सहायक पैराग्राफ था, वाज रिपोर्टेड एवरीवेयर, हर जगह इसी पैराग्राफ के बारे में लिखा गया था, रिपोर्ट किया गया था। Under sensational headline, sensational headline बना करके, इन सच अ मैनर, और इस तरह से, as to convey, as to convey, convey का, कन्वे का मतलब होता है संप्रेषित करना, न्यूज़ को भेजना। As to convey that this passing allusion formed, ये जो पासिंग एल्यूजन है, ये जो पासिंग, ये जो इशारा, एल्यूजन का मतलब होता है इशारा, इशारा करना, ये जो इशारा है, form the whole subject matter of my address. और ऐसा लग रहा था कि वो जो सारी जो बातें हैं वो मेरे पते की बात हो, मेरे मतलब की बात हो, इस तरह से न्यूज़ वालों ने छापा था कि ये मेरे पते की बात है। Out of the eight thousand words about the theology, theology के बारे में, धर्मशास्त्र के बारे में लगभग 8000 शब्दों में लिखा था। The reporters picked the only with one which they presumed their readers capable of understanding, to wit fornication. 8000 शब्दों में जो रिपोर्टर्स थे उन्होंने सिर्फ उन बातों को चुना जो उनके रीडर के समझने की क्षमता के काबिल था, मतलब उसके रीडर जिस बातों को समझ सके, जिन बातों को वो अपने रीडर्स को समझाना चाहते थे, जिस बातों को रीडर के दिमाग में घुस जाए, उस बातों पर ही उन्होंने जोर दिया था। और वो कौन सी बात थी? फॉर्निकेशन। फॉर्निकेशन का मतलब होता है पराई स्त्री से जो प्रेम वगैरह की जो बात होती है, पराई स्त्री का जो आदत होता है, ठीक है, और विवाहित स्त्री का जो आदत होता है, इस पर उन्होंने जोर दिया था उस न्यूज़ में। यू द रीडर, आप जो रीडर हैं, विल अप्रिसिएट द कॉम्प्लीमेंट, इस कॉम्प्लीमेंट की आप प्रशंसा करेंगे, ठीक है, इसकी प्रशंसा करेंगे, ये जो उन्होंने फॉर्निकेशन के बारे में जो लिखा था वो। आई विल, मैं, I will add for you comfort that this report was not made, मैं आपके सहायता के लिए, आपके भलाई के लिए, आपके सुलभता के लिए बता दूं कि ये जो रिपोर्ट है, ये जो न्यूज़ है, वो नहीं बनाया गया था किसके द्वारा, you might, as you might well suppose, जैसा कि आप सम, समझेंगे कि ये जो रिपोर्ट है, ये जो न्यूज़ है, वो बाय अ Pressman from your favourite paper, आपका जो फेवरेट पेपर है उसका जो प्रेसमैन है, उसका जो प्रेस का जो मालिक है, उसके द्वारा ये न्यूज़ नहीं बनाया गया था। किसके द्वारा बनाया गया था? तो specially selected for his understanding of ex ecclesiastical affairs. Ecclesiastical affairs जो है मतलब गिरजाघर से संबंधित जो मामले हैं उसको समझाने के लिए, उसको समझाने के लिए ये न्यूज़ सेलेक्ट किया गया था। All the all the distorted reports emanated from a news agency. ये जो सारे डिस्टॉर्टेड जो न्यूज़ थे, ये जो सारे डिस्टॉर्टेड जो न्यूज़ थे, मतलब ये जो विकृत जो जो एकदम बदला हुआ जो न्यूज़ था, ठीक है, वो ये जो एकदम बेकार का न्यूज़ था, वो एक न्यूज़ एजेंसी के द्वारा इमेनेट किया गया था। इमेनेट का मतलब होता है उत्पन्न हुआ, उत्पन्न होना। तो न्यूज़ एजेंसी के द्वारा उत्पन्न हुआ था, प्रेसमैन के द्वारा नहीं, जिसने छापा जिसने लिखा उसके द्वारा नहीं, न्यूज़ एजेंसी ने ही इसे छापा था। एंड द इंडिविजुअल एडिटर्स, और किसी खास एडिटर के द्वारा ये लिखा गया था news. When remonstrated with, when remonstrated with, remonstrated का मतलब होता है विरोध करना, ठीक है, जब इसका विरोध हुआ, ठीक है, were for the most part content to disavow responsibility. Disavow का मतलब होता है मुकर जाना, और रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब होता है उत्तरदायित्व, जो दायित्व है आपका। तो जब इसका विरोध हुआ तो वहाँ के वो जो न्यूज़ एजेंसी जो है वो अपने उत्तरदायित्व से मुकर गई इस न्यूज़ का कि हमने नहीं छापा है, किसी एडिटर ने छाप दिया। This is how you learn what happens at public meeting. और ये ऐसा है कि जिस आप किस किस तरह पब्लिक मीटिंग को समझते हैं कि जो न्यूज़ एजेंसी है वो छाप देती है कुछ भी, जो मन होता है भड़काऊ भाषण, भड़काऊ न्यूज़ छाप देती है। जो कोई खास एडिटर है जो उसका जो उसका सहायक होगा या मालिक होगा वो छाप देता है, और बाद में जब इस न्यूज़ का विरोध किया जाता है तो वो अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी से मुकर जाते हैं कि नहीं, हम किसी एडिटर ने गलती से या कुछ अपना उत्तरदायित्व से भाग जाते हैं कि नहीं हमने ऐसा न्यूज़ नहीं छापा है, ठीक है। तो ये पहला था कि सेंसेशनल हेडलाइंस रहता है, मतलब संवेदात्मक हेडलाइन, सनसनीखेज खुलासा टाइप का हेडलाइन रहता है ताकि लोग उसे पढ़ें, ताकि लोग उसे पढ़ते हैं कि देखिए इस तरह से आज ये हुआ, अरे बाप रे ये कैसे हो गया, तो हम लोग उसे पढ़ते हैं, ठीक है। दूसरा क्या होता है न्यूज़पेपर में, दूसरा न्यूज़ अगला जो है, अगला पैराग्राफ में दिया हुआ है गार्बलिंग के बारे में। तो गार्बलिंग क्या है चलिए देखते हैं। यह है गार्बलिंग। गार्बलिंग का मतलब होता है झूठा अर्थ मान लेना, मतलब आप बोलेंगे कुछ और न्यूज़ वाले समझ जाएंगे कुछ और उसको छाप देंगे कुछ, समझ रहे हैं। आप कुछ बोलेंगे और उसको कुछ झूठा झूठी बातें आप आप बोलेंगे, जो आप जो बोलेंगे उसको कुछ झूठा तोड़ मरोड़ करके वो पेश कर देते हैं, उसको बोलते हैं गार्बलिंग, मतलब झूठा अर्थ समझ लेना। आप बोलेंगे कुछ सही बात और वो झूठा अर्थ समझ के छाप देंगे।
तो उसका उदाहरण लेते हुए वो कहती हैं, this is the special accomplishment of the press interviewer. जो प्रेस इंटरव्यूअर होता है, जो इंटरव्यू लेता है, उसका जो ये एक, एक स्पेशल जो अकॉम्प्लिशमेंट है, अकॉम्प्लिशमेंट मतलब उपलब्धि, ये उसकी एक उपलब्धि है। क्या उपलब्धि है कि गार्बलिंग करना, मतलब आप कुछ बोलेंगे वो छाप देगा कुछ, समझे। During the production of my latest play, मेरा जो लेटेस्ट प्ले था, मेरा जो सबसे लास्ट वाला, मतलब जो हाल का जो नाटक मैंने लिखा था, उसका जो प्रोडक्शन हो रहा था, लिख रहा था मैं, लिख रही थी मैं, आई I was asked, मुझसे पूछा गया, किसी प्रेस इंटरव्यूअर ने मुझसे पूछा, what were my plans for the future, कि मेरा फ्यूचर का प्लान क्या है, आगे मैं क्या करने वाली हूँ। आई रिप्लाइड, मैंने कहा, that I never made plans, कि मैं कभी भी प्लान्स नहीं बनाती, कभी कोई योजना नहीं बनाती कि आगे क्या करना है। That I prefer writing plays to novels, कि मैं नाटक लिखने के बदले मैं नोवेल्स लिखूं, ऐसा मैंने कभी नहीं सोचा है कि मैं नोवेल को प्रेफर करूं, नाटक नहीं लिखूं, मैं नोवेल को प्रेफर करूं, नोवेल लिखूं, उपन्यास लिखूं, ऐसा मैंने नहीं कोई प्लान बनाया है। द यद्यपि नोवेल्स पेड बेटर, नोवेल में ज़्यादा पैसा मिलता है नोवेल लिखने में, नाटक में कम पैसा मिलता है फिर भी। एंड that, और तब फाइनेंशियल कंसिडरेशन नॉट विद स्टैंडिंग, जो फाइनेंशियल कंसिडरेशन है, जो आर्थिक ध्यान है, जो आर्थिक विचार से, आर्थिक विचार से notwithstanding if the opportunity to write a play were to present itself, for example another commission for the right um, another commission for the Canterbury Festival, I should undoubtedly write it. कि अगर अगर कैंटरब्यूरी फेस्टिवल, कैंटरब्यूरी फेस्टिवल को समझते हैं पहले। कैंटरब्यूरी फेस्टिवल केंट नाम के शहर का एक फेस्टिवल है, मेला है, जिसमें अलग अलग लेखकों के, अलग अलग कलाकारों का कला उसमें दिखाया जाता है, ठीक है। तो अलग अलग नाटक, अलग अलग नोवेल्स उसमें दिखाए जाते हैं, बेचे जाते हैं, मेला लगता है, और ये एक इंटरनेशनल फेस्टिवल है, ठीक है। तो उस कैंटरब्यूरी टेल्स में अगर मुझे कमीशन मिले, अगर मुझे कमीशन मिले, कमीशन का मतलब अगर कुछ मुझे कुछ पैसा मिले, ठीक है, तो तो मेरा जो ये फाइनेंशियल कंसिडरेशन है, जो मेरा जो आर्थिक विचार है, उसके बावजूद मैं वो नोवेल लिखूंगी, ठीक है। मैं नाटक के बदले में नोवेल लिखूंगी अगर कैंटरब्यूरी फेस्टिवल जो है, मेला लगता है वहाँ पे, उससे अगर मुझे कुछ कमीशन मिले तो मैं लिखूंगी, ठीक है। I should undoubtedly write it, मैं पक्का ये लिखूंगी बिना संदेह के। This reply duly appeared, duly का मतलब होता है एकदम नियम पूर्वक, विधिवत। ये जो मैंने रिप्लाई दिया उन लोगों को, ठीक है, तो उस लोगों ने क्या छाप दिया न्यूज़ में, चलिए अगला लाइन देखते हैं।
Appeared the press in the form, press में क्या लिख के आया, क्या छाप दिया उन लोगों ने कि Miss Sayers said, Miss Sayers ने कहा she would write no more plays except on commission. उन्होंने कहा कि कमीशन के बिना अब जो सेयर्स हैं वो कोई भी नाटक नहीं लिखेंगी जब तक उन्हें कमीशन नहीं मिलेगा। बताइए मैंने क्या बोला कि अगर कैंटरब्यूरी टेल्स से अगर मुझे कमीशन मिलता है तो मैं नोवेल नहीं लिखूंगी, ठीक है, नोवेल में ज़्यादा पैसा मिलता है फिर भी मैं नोवेल नहीं लिख करके मैं नाटक ही लिखूंगी, ऐसा मैंने कुछ बोला था। और उन्होंने छाप दिया कि जब तक कमीशन नहीं मिलेगा तब तक मैं कुछ, तब तक मैं प्ले प्लेज नाटक नहीं लिखूंगी, ऐसा है। अगला है, अगला पैराग्राफ चलिए देखते हैं, नहीं तो ये वीडियो ऑलरेडी 20-25 मिनट का हो चुका है, ठीक है। अगले वीडियो में इससे आगे पढ़ेंगे। और आपने अगर बहुत सारे चैप्टर का वीडियो बना हुआ है, जाइए देखिए, अच्छा लगेगा, पक्का अच्छा लगेगा। तो अगर आपको कैसा लगा आप कमेंट में डिस्क्राइब करें, वर्णन करें, और अगर अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है, और वीडियो को लाइक करके जाएं। अगला वीडियो बहुत जल्द आएगा। Thank you so much, bye bye, take care.